डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, हमारी पृथ्वी लाखों करोड़ों साल पुरानी है और इसके बारे में हम जितनी खोज करते हैं, इसके बारे में जितना जानना चाहते हैं, उतना ही ये रहस्यमयपूर्ण हो जाती है। लेकिन फिर भी हमारे वैज्ञानिक कई चीज़ों के द्वारा इसके विशेषताओं को पता किए हैं, इसके बारे में कई बातें पता किए हैं। तो इसी तरह का यह एक चैप्टर दिया हुआ है, पृथ्वी से ही संबंधित है। तो आइए देखते हैं ये कौन सा चैप्टर है। ये क्लास 5 का इंग्लिश बुक है और चैप्टर 19 है। इस चैप्टर का नाम है The Book of Nature, प्रकृति की किताब। तो यहाँ पे प्रकृति के द्वारा जिन चीज़ों से हमें जानकारी मिलती है उसको प्रकृति का किताब कहा गया है। तो उसी से संबंधित यहाँ पे दिया हुआ है, तो हम लोग पढ़ के देखते हैं। Our earth is very very old, millions and millions of years old. हमारी पृथ्वी बहुत पुरानी है, लाखों करोड़ों साल पुरानी है। And for a long long time there were no man or woman living in it. और लंबे समय तक इसमें रहने वाले कोई भी पुरुष या महिला नहीं थे। Before the man came there were only animals, and before the animals there was a time when no kind of life existed on the earth. मानवों के आने से पहले सिर्फ जानवर थे और जानवरों से पहले एक समय था जब पृथ्वी पर किसी तरह का जीवन मौजूद नहीं था। It is difficult to imagine this world of ours, which is so full today of all kinds of animals and man, to be without them. हमारे लिए इस दुनिया की कल्पना करना मुश्किल है जो आज के सभी प्रकार के जानवरों और मानवों से भरा हुआ है। इसके बिना हमारी दुनिया नहीं हो सकती। But scientists and those who have studies and thought a great deal about these matters tell us that there was a time when the earth was too hot for any living beings to live on it. लेकिन वैज्ञानिकों और जिन लोगों ने इन मामले के बारे में अध्ययन और विचार किया है, वे हमें बताते हैं कि एक समय था जब पृथ्वी किसी भी जीवित प्राणी के लिए बहुत गर्म थी। And if we read their books and study the rocks and the fossils, the remains of all animals, we can ourselves see that this must have been so. और अगर हम उनकी किताबें पढ़ते हैं और चट्टानों को और जीवाश्म का अध्ययन करते हैं तो हम खुद देख सकते हैं कि ऐसा होना आवश्यक था। You read history in books, but in old times when man did not exist, surely no books could have been written. आप किताबों में इतिहास पढ़ते हैं, लेकिन पुराने समय में जब मानव मौजूद नहीं थे, निश्चित रूप से कोई किताब नहीं लिखी जा सकती थी।
How then can we find out what happened then? फिर हम कैसे पता लगा सकते हैं कि तब क्या हुआ था? We can not merely sit down and imagine everything. This would be very interesting for we could imagine anything we wanted to and would thus make up the most beautiful fairy tales. हम केवल बैठकर सब कुछ कल्पना नहीं कर सकते। यह बहुत रोचक होता कि कुछ भी जो हम चाहते उसकी कल्पना करते और सुंदर परियों की कथाएं बनाते। But this need not be true as it would not be based on any facts that we had seen. लेकिन यह सच नहीं होगा क्योंकि यह हमारे द्वारा देखे गए किसी भी तथ्य पर आधारित नहीं है। But although we have no books written in those far off days, fortunately we have some things which tell us a great deal as well almost as a book would. यद्यपि हमारे पास उन बीते दिनों की कोई किताब नहीं है, परंतु सौभाग्यवश हमारे पास कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमें एक बड़ी बात बताती है और लगभग एक किताब जैसी ही है। We have rocks and mountains and seas and stars and rivers and deserts and fossils of all animals. हमारे पास चट्टानें और पहाड़ और समुद्र और सितारे और नदियाँ और रेगिस्तान और पुराने जानवरों के जीवाश्म हैं। This and other like things are our books for the earth's early story. ये सभी चीज़ें और भी अन्य चीज़ें पृथ्वी की प्रारंभिक कहानी के लिए हमारी किताबें हैं। And the real way to understand this story is not merely to read about it in this people's book but to go to the great book of nature itself. और इस कहानी को समझने का असली तरीका केवल अन्य लोगों की किताबों में इसके बारे में पढ़ना नहीं, बल्कि प्रकृति की महान पुस्तक में जाने के लिए है। You will, I hope, soon begin to learn how to read this story from the rocks and mountains. उम्मीद होगा कि जल्द ही इस कहानी को चट्टानों और पहाड़ों से गढ़ा जाएगा। Imagine how fascinating it is. कल्पना करें कि यह कितना आकर्षक होगा। Every little stone that you see lying in the road or on the mountainside may be a little page in nature's book and may be able to. तो यहाँ पे बतला रहा है हर छोटे पत्थर जिसे आप सड़क पर पड़े हुए देखते हैं या जो पहाड़ के बगल में होता है, हो सकता है वह प्रकृति की पुस्तक में एक पेज भर ज्ञान दे दे। Tell you something if you only know how to read it. बस आपको उसे पढ़ने के लिए जानना होगा। To be able to read any language, Hindi और उर्दू और English, you have to learn its alphabet. किसी भी भाषा, हिंदी, उर्दू या अंग्रेजी को पढ़ने में सक्षम होने के लिए आपको उसका वर्णमाला सीखना पड़ता है।
So also you must learn the alphabet of nature before you can read her story in her books of stone and rock. इसीलिए आपको प्रकृति के किताब के रूप में पत्थर और चट्टानों को पढ़ने से पहले उसके वर्णमाला को सीखना आवश्यक है। Even now perhaps you know a little how to read this. हो सकता है कि शायद आप इसे पढ़ने के लिए थोड़ा बहुत जानते हैं। If you see a little round shiny pebble, does it not tell you something? यदि आप थोड़ा गोल चमकदार कंकड़ देखते हैं तो क्या यह आपको कुछ नहीं बताता? How did it get round and smooth and shiny without any corners और रफ एज? बिना किसी कोने या किनारे को रगड़े यह गोल, चिकना और चमकीला कैसे हुआ? If you break a big rock into small bits, each bit is rough and has corners and rough edges. यदि आप एक बड़ी चट्टान को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ते हैं तो प्रत्येक टुकड़े में कोने और खुरदरे किनारे होते हैं। It is not at all like a round smooth pebble. यह एक गोल चिकने कंकड़ की तरह नहीं होता। How then did the pebble become so round and smooth and shiny? तब यह कंकड़ कैसे इतना गोल, चिकना और चमकीला हो गया? It will tell you its story if you have good eyes to see and ears to hear it. यह आपको अपनी कहानी बताएगा यदि आपके पास यह देखने के लिए अच्छी आंखें और सुनने के लिए कान हैं। अच्छी आंखें और कान तो सबके पास ही होता है। यहाँ कहने का मतलब है कि जिसके पास कान और आंखें के अलावा समझने के लिए एक अच्छा दिमाग है। It tells you that once upon a time, it may be long ago, it was a bit of rock, just like the bit you may break from a big rock or stone with plenty of edges and corners. यह आपको बताता है एक बार का समय हो सकता है बहुत पहले यह एक चट्टान का टुकड़ा था, ठीक उसी प्रकार का टुकड़ा जैसा आपने एक बड़े पत्थर या चट्टान को तोड़ा था जिसके टुकड़ों में बहुत सारे कोने और किनारे थे। Probably it rested on some mountain side. संभवतः यह किसी पहाड़ के बगल में पड़ा हुआ होगा। Then came the rain and washed it down to the little valley where it found a mountain stream which pushed it on and on till it reached little river. फिर बारिश आई और उसमें छोटे-छोटे दरार बना दिए। फिर पहाड़ी से बहती धारा उसे धकेलते हुए छोटी नदी तक पहुंचा दिया। And the little river took it to the big river. और छोटी नदी इसे बड़ी नदी तक ले गई। And all the while it rolled at the bottom of the river and its edges were worn away and its rough surface made smooth and shiny. और जब यह नदी के तल तक लुढ़क के गया और इसके किनारे घिस गए तथा इसकी खुरदरी सतह चिकनी और चमकदार हो गई। So it became the pebble that you see. तो यह कंकड़ बन गया जिसे आप देखते हैं।
Somehow the river left it behind and you found it. नदी के धारा ने जैसे ही इसे छोड़ दिया या आपको मिल गया। If the river had carried it on, it would have become smaller and smaller till at last it became a grain of. यहाँ पे बतला रहा है कि यदि नदी इसे और आगे ले जाती, ले जाना जारी रखती तो यह छोटा और छोटा होता जाता, तब तक कि यह रेत का एक दाना नहीं बन जाता। Sand and join it brothers at the seaside to make a beautiful beach where little children can play and make castles out of the sand. और यह समुद्र के किनारे अपने भाइयों के साथ मिलकर एक सुंदर समुद्री किनारा बना देता जहां छोटे बच्चे खेल सकते और रेत से महल बना सकते। यह जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लिखा गया है। वे जब जेल में थे तो अपनी बेटी इंदिरा को वह पत्र के जरिए इस प्रकार के लिख के उसके पास भेजते। और जवाहरलाल नेहरू का एक बुक भी है डिस्कवरी ऑफ इंडिया, तो उसमें जो है इस तरह की जानकारी दिया हुआ है। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। तो आइए देखते हैं क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। यहाँ पे इसमें कुछ वर्ड मीनिंग्स दिए हुए हैं, इसको पढ़कर आप लोग याद कर लेंगे। और यहाँ 1 नंबर में इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चंस दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 2 में ट्रू फॉल्स दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 3 में यहाँ फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है, यहाँ पे वर्ड्स दिए हुए हैं, इसको चूज करके भरना है। क्वेश्चन नंबर 4 पिक आउट करने के लिए दिया गया है। यहाँ पे जो टिक लगा हुआ है ये सारे सही है। उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 5 में एब्स्ट्रैक्ट नाउन को अंडरलाइन करने के लिए दिया गया है। यहाँ पे जितने भी लगे हुए हैं यहाँ टिक, यहाँ भी सब सही है। मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दे दूंगा, लेकिन यहाँ भी सही है। और आगे देखते हैं, यहाँ क्वेश्चन नंबर 6 में कुछ अलग तरह का क्वेश्चन दिया हुआ है। Make a new word by adding the word given in bracket. यहाँ पे जैसे दिया हुआ है क्लास, बेड, गेस्ट, स्टोर, तो यहाँ रूम दिया हुआ है, तो सभी में जो है इसके साथ बना देना, जैसे क्लासरूम हो गया, बेडरूम हो गया, गेस्ट रूम हो गया, स्टोर रूम हो गया। इस तरह से ये आसानी से जोड़ जोड़ के 4 वर्ड बन जाएंगे इसमें। तो इस तरह से ये काफ़ी आसान है, इसीलिए मैं इसका आंसर अलग से नहीं दे रहा हूँ, आप इसको ईजिली बना सकते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन में यहाँ पे कॉलम्स बना दिया गया है, masculine gender, feminine gender, common और न्यूट्रल जेंडर का। और ये सारे वर्ड्स जहाँ जो जितना यहाँ दिया हुआ है तो इसको वो किस जेंडर में आते हैं उसको अलग-अलग कॉलम में लिखना है। तो आइए मैं आप लोगों को इन सब के क्वेश्चंस का आंसर बना के दिखाता हूँ। यह चैप्टर 19 का question answer. Answer this questions. How old is the earth? The earth is very very old, millions and millions of years old. What are our books for the early story of the earth? We have rocks, mountains, seas, stars, rivers, deserts and fossils of old animals. These are our books for the earth's early story.
What do you learn to read a language? To be able to read any language, we have to learn its alphabet. What happens when you break a rock? If we break a big rock into small bits, each bit is rough and has corners and rough edges. How does a pebble become smooth and shiny? The rain pushed a bit of rock till it reached little river, and the little river took it big river. It rolled at the bottom of the river and become smooth and shiny pebble. Where do children make castles out of the sand? At the seaside, where children make castles out of the sand. Question number 2 में ट्रू फॉल्स दिया गया है, तो इसको यहाँ पे इसका डायरेक्ट आंसर दिया गया है, आप इसको देखकर अपने बुक में ट्रू फॉल्स लगा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 में फिल इन द ब्लैंक्स, यहाँ पे जो वर्ड्स दिया हुआ है उसको देखकर चूज करके उसको यहाँ पे भरना है, तो इसका भी डायरेक्ट यहाँ पे आंसर दिया गया है, आप इसको देखकर अपने बुक में भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 में पिक आउट ऑड वन, इसमें से एक जो है ऑड है उसको चूज करके आउट करना है, तो यहाँ पे उसका आंसर दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 5 में underline the abstract noun in the following sentence, तो वहाँ जो सेंटेंस दिया हुआ है तो उसमें एक वर्ड जो है वो अब्स्ट्रैक्ट नाउन का है, तो उसमें अंडरलाइन कर देना है। और क्वेश्चन नंबर 6 इसमें काफ़ी ईजी था, तो इसके कारण मैंने उसका आंसर यहाँ पे नहीं दिया हुआ है। और क्वेश्चन नंबर 7 में write the given words in proper column, यहाँ पे 4 कॉलम दिया हुआ है और कई सारे वर्ड्स दिया हुआ है, जिसको जो जिस कॉलम में उपयुक्त है उसको वहाँ पे लिख देना है। तो यहाँ मस्कुलिन जेंडर में ये सारे वर्ड्स है, फेमिनाइन जेंडर में इतने वर्ड है और कॉमन जेंडर में इतने सारे वर्ड्स है, न्यूट्रल जेंडर में ये सारे वर्ड्स आते हैं। इस तरह से इसको वहाँ पे फिल कर देना है। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।